सच बात है, जो आदमी सिस्टम बदलने चला था, नेगेटिव कुछ नहीं था, जो गलत दिखता था गलत बोला, उस बात की आपको सजा मिली।
जी देखिए, सच बोलने की सज़ा तो हमेशा मिलती ही मिलती है इंसान को। और आज की डेट में भगवान को भी पत्थर मारते हैं लोग तो। भगवान को गालियाँ नहीं देते? कौन नहीं देता?
आप एक एंग्री मैन की इमेज में दिखाई देते हैं।
है तो दिखेंगे ही ना। <laughs> ये तो लोगों ने बनाया है जी, जैसा भी है।
देखो भाई, एंग्री मैन आप कहें, यहाँ पर बच्चों के साथ खेल रहे हैं, टिकटॉक पे सर आप चले हुए हैं।
जी देखिए, एक नया जिसको कहते हैं कि थोड़ा सा माइंड एंजॉय वाला करना कि भाई बच्चा भी कहता पापा टाइम नहीं देते, तो कहीं ना कहीं मैंने एक प्लेटफॉर्म चेंज किया लोगों के लिए, अपने फैमिली के लिए, कहीं ना कहीं कि खुश रख सकूं अपने बच्चों को भी, मैं भी खुद खुश रह सकूं।
जी।
नाचना गाना कौन नहीं करता, सब करते हैं।
ख्वाहिश थी कहीं सेलिब्रिटी बनूं।
नहीं, ऐसा कभी नहीं सोचा। नहीं तो सेलिब्रिटी बनने के लिए भाई और लोग
बिग बॉस बिग बॉस से भी आपके पास ऑफ़र आए,
जी पिछले से पिछले साल मेरे मेरा और मैडम का, मंजू मैडम का, तो दोनों का ऑफर था, बट पुलिस नहीं, मैं रिजेक्ट नहीं हुआ, रिजेक्ट हुआ सिर्फ पुलिस वालों की गवाहियों की वजह से।
रिजेक्ट कर दिया आपने। मेंटली हरासमेंट ये चल रही है।
चल रही है, चलाने दो, हमने भी थोड़ा कौन सा इनको हरासमेंट नहीं की।
प्रिया प्रकाश को आपने पछाड़ दिया, वो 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 सीन क्या था, किस तरीके से आपने पछाड़ा?
वो तो जी देखिए, वो तो ट्रेंडिंग में लोग लाते हैं अपने आप ही। वो प्रिया को वो आंख मारने वाली, अच्छा वो तो वो तो मेरा प्यार प्रेम जो लोगों के प्रति मैंने काम किए थे, तो ट्रेंडिंग में आएगा तो इंसान तो पछाड़ ही देगा।
हाँ जी, हाँ जी।
तो आज भी बहुत प्यार करते हैं। मैं उन सभी भाइयों का और बहनों का मैं बहुत दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, जितने भी मुझसे प्यार करते हैं, और जितने फूकने वाले हैं उनसे तो मैं डबल प्यार करता हूँ।
उन्हीं के कारण ट्रेंडिंग में आते हैं,
और क्या, वो जब तक कमेंट नहीं करेंगे तो कमेंट के नीचे लाइन थोड़ी ना लगेगी। एक चीज़ जरूर ध्यान रखिए, कमेंट करने से ही वीडियो ऊपर लेवल तक जाती है।
ट्रेंडिंग में आती है।
जी।
मतलब वीडियो चाहे किसी पे बनाए, उस पे अगर बॉबी कटारिया लिख दे तो ट्रेंडिंग में जाएगी।
<laughs> चाहे चाहे बुरा बोल दो, चाहे अच्छा बोल दो, कैसा भी बोल दो।
तो सर आप गांधीवादी विचारधाराओं से प्रेरित हैं, मंगल पांडे बनना चाह रहे हैं?
जी देखिए, ना मैं मंगल पांडे बनना चाहता, ना मैं गांधीवादी हूँ।
जी,
मैं एक बॉबी कटारिया, मेरी अलग पहचान है और मैं उसी पे जीवन व्यतीत करना चाहता हूँ।
खुद एक ब्रांड।
जी।
सर एक सिंपल सा और बड़ा आपकी लाइफ में जहां बदलाव आया, एक मूवी है टाइगर जिंदा है।
जी। जी।
मतलब मतलब ये तो वो बात हो गई कि जख्मों पर नमक छिड़कना।
मतलब ये कहाँ पर ये स्टैंड कर रही है मूवी? कितना आपके जख्मों को हरा कर रही है क्या है?
जी देखिए, ये जख्मों को हरा भी कर रही है और भरा भी कर रही है। तो कहीं ना कहीं इसी पिक्चर के दौरान ही मेरे को उठाया गया था, इंटरवल के दौरान। मैंने पूरी मूवी भी नहीं देखी थी और मैं कोई मूवी देखने भी नहीं गया उस टाइम के बाद। एक इच्छा है कि मैं टाइगर जिंदा है दोबारा से पूरी मूवी ऐसे पैर रखकर सोफे पर देखूं, ये एक इच्छा है मेरी।
इंटरवल के बाद आपको उठा लिया,
नहीं, हाँ, इंटरवल के बाद उठाया गया था मुझे।
पूरी पुलिस फोर्स आई,
हाँ, सौ डेढ़ सौ पुलिस वाले तो होंगे भाई जी, आतंकवादी थे ना हम।
मतलब सौ डेढ़ सौ पुलिस वाले आपको अरेस्ट करने।
जी आप बिल्कुल देख सकते हैं, क्योंकि अब तो सीसीटीवी फुटेज भी आपको नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे? क्योंकि कार्रवाई उल्टी पड़ जाएगी उनके ऊपर, इसलिए।
नौ दिन में अलग अलग पुलिस वालों ने आपसे रिमांड लिया।
अलग अलग क्या चेहरे बदल रहे थे, फुटबॉल भी मैं ही बना रहा हूँ।
फुटबॉल एक चेहरे अलग।
बहुत दूर दूर से आए थे खुंदक निकालने के लिए, बट आज उन्हीं लोगों की पिटाई ने एक मुझे, मैं खुद कहता हूँ, ब्रांड बना दिया, ब्रांड।
अब आगे लाइफ में इसी तरह से काम करना है, किस तरह से
अच्छे लेवल से काम करेंगे, अच्छे लोगों के लिए, इसी तरह से ही मुद्दे में जितना हो सकता है भाई मैं पैसे खर्च कर सकता हूँ वकीलों के ऊपर, अपने भाइयों के लिए, अपनी बहनों के लिए जिनके साथ जाती होती है।
इसी तरह से मुद्दे उठाएंगे।
तो आप भी कहीं ना कहीं देखते होंगे कि भाई मैं किसी से नहीं मांगता। और आपने ये देखा हमारे पिताजी का ये गरीब सा झोपड़ा और बाहर भी ये प्रॉपर्टी वगैरह, लोग कहते हैं कि पैसा खाता है, तो उन लोगों से मैं यही कहना चाहूँगा कि भैया पाँच लाख रुपए किराया आवे, थोड़ा ना आता। बापू ने बहुत जेब भर रखी है, दबा के, दबा करके जेब भर रखी है। एक ही चीज़ सिखाई थी, किसी का पैसा मत मारिए एक रुपया भी, आगे मैं अपने आप देख लूँगा जैसा भी होगा।
पिताजी की पूरी सपोर्ट है।
जी।
अच्छा, अब फिल्म की तरफ से आपको ऑफर भी आ रहे हैं, तो फिल्म करने का इंटरेस्ट है क्या?
जी देखिए, मैंने कहा ना कैश होऊंगा तो एक ही बार होऊंगा दबा करके, चाहे वो मैं दस साल में हूँ चाहे मैं बीस साल में हूँ, एकदम से नहीं फैसले लूँगा मैं। फैसला एक बार ही लेकर देख लिया, बहुत छिता था मैं। <laughs>
तो सर अभी जो लाइफ में हो रहा है, कितना आपके ऊपर केसेस हैं?
हम्म।
सुना है सबसे ज़्यादा केस आपके ऊपर लगा।
भाई टोटल बारह केसेस हो चुके हैं। जेल से निकला था जब आठ थे, चार और लग गए नए। दो तारीख हो जाती है सेक्टर नौ चौकी की, फिलहाल तो अटेंडेंस लगानी पड़ती है, क्योंकि सबसे बड़े क्रिमिनल गुड़गांव के हम ही लोग कहलाते हैं ना।
आप आपको जब अरेस्ट किया गया, इतने सारे पुलिस वाले आए, इतनी कहते हैं जब आपकी गाड़ी वगैरह भी जब्त कर ली गई थी,
पहचान दे दी। हाँ, सात महीने में मेरी गाड़ी दी गई थी, केस प्रॉपर्टी बना लिया था मेरी गाड़ी को।
जो सामान था कह रहे थे कि भाई <clears throat> वो सामान भी आपका रख लिया गया ऐसा।
<laughs> सामान तो जी ब्रेसलेट भी पहना था, चैन भी पहनी थी, कान की बाली भी थी, जेब में कम से कम भाई अब देखो शौक ऊँचे हैं तो जेब में भी बीस बाईस हज़ार रुपये तो रखे मिलेंगे ना मेरी पर्स में, इतने तो होंगे ना। तो मतलब कि दो ढाई लाख रुपए की चपेट लगा दी। इसे कहते हैं,
पाँच सौ रुपये में कहते हैं गाड़ी वापस आ जाती है।
इसे कहते हैं बिकाऊ। मतलब आप सोच लीजिए मैंने किसको कहा है।
आपके साथ जो ये हरासमेंट हुई, अभी भी कह, अभी सुनने में आया कि भाई आप तो सुबह से लेकर शाम तक कोर्ट में बैठे रहते हैं,
हम्म। जी क्या करें, नसीब है ये तो,
आप ना जाएं तो वारंट निकल जाता है।
वारंट निकल जाते हैं। लेकिन एक चीज़ और है, कोर्ट में जाने से ज़्यादा पहचान बढ़ गई है मेरी, अच्छा लगता है।
<clears throat> जी,
वहाँ पर भी लोग सेल्फी लेते हैं, अच्छा लगता है भाइयों का प्यार देखकर कि इतनी पहचान। मैं कहीं भी जाऊं, चाहे कोर्ट हो चाहे मंदिर हो, कहीं पर भी जाता हूं, चाहे दूसरा देश हो, आउट ऑफ कंट्री जिसे कहते हैं, तो कहीं पे भी जाता हूँ तो इतना प्यार मान सम्मान मुझे इतना मिलता है, सीरियसली दिल गार्डन गार्डन हो जाता है।
चाहे दूसरा देश हो। पिटाई तो एक अलग थी, कहते हैं कि आपके ऊपर गिरडी फिरवाने के लिए दूसरी जगह से मंगवाई गई।
अरे वो तो रिमांड की बात छोड़ दीजिए, ख़त्म कर दीजिए अब। वो तो दो साल हो गए ख़त्म अब उस कहानी को, दोबारा तैयार कर दिया शरीर, और क्या चाहिए अब इंसान को।
तो सर जो हरियाणा के और जो एक समाज सेवक जिनको बोलते हैं, वो कैसे लगते हैं, वो किस हिसाब से काम कर रहे हैं
जी। जी मेरे को नहीं पता कौन समाज सेवा कर रहा है और कौन नहीं कर रहा, मुझे अपनी पता है बस।
अभी? बॉबी कटारिया कहाँ खड़े हैं, उसी लेवल पे खड़े हैं या नीचे खड़े हैं या और उभर रहे हैं अभी?
जिस पायदान पर था उससे मैं दुगने पायदान पर पहुंच चुका हूँ।
जी।
ज़रूरी नहीं होता समाज सेवा की मैं रोज़ वीडियो डालूं।
हम्म हम्म।
अब क्या पता मैं वीडियो एक ही दिन में दस डाल दूं आने वाले टाइम पर, या दस दिन में एक डाल दूं।
या दस दिन में एक डले।
मेरा पेज ब्लॉक कर दिया गया है, कारण ये है थोड़ा मैं लोगों को दिखा नहीं पा रहा वो।
तीस पैंतीस लाख पेज पे फॉलोअर्स थे आप, समाज में क्या मैसेज दे रहे हैं आप?
जी। समाज में यही मैसेज है, समाज के लोगों ने ही तो करवाया है, रिपोर्ट मार मार के दे उंगली दे उंगली और के करा है।
तो सर <clears throat> एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा प्रश्न मेरे पास है,
जी।
सोनाक्षी सिन्हा के बारे में आपका क्या कहना है?
ये प्रश्न यार मैंने लास्ट तक संभाल के रखा था क्योंकि
भाई देखो वो मेरा क्रश है, साफ सीधी बात है। देखो मैं पसंद करता हूँ उसको, बस इतनी सी बात है और कुछ बात नहीं है।
फिर <laughs> बात कुछ हो पाई, बड़ी बातें आगे या कुछ
अरे मैं मुंबई गया था, मैंने उसका घर बहुत तलाशा, मैंने पूछा भी ड्राइवर से जिस गाड़ी में बैठा, मैंने बत, पूछा भी, मैं कहा इसका घर बता दे भाई, नहीं बताया किसी ने, उससे मिलवाया नहीं मुझे। बस एक यही चीज़ रह गई मेरी ज़िंदगी की, क्रश एक ही है, सोनाक्षी सिन्हा,
क्रश, उनके साथ मूवी करना चाहोगे?
विलन का रोल।
अच्छा, एक बात और सुनने में आई कि आप कोई मूवी के बारे में बात कर रहे हैं किसी डायरेक्टर से, लेकिन आप चाहते हैं कि कमिश्नर का रोल आपको मिले,
हम्म। बिल्कुल करूँगा
आपका रोल कोई और निभाए लेकिन आप कमिश्नर का रोल,
जी, बिल्कुल, मैं वही रोल मैं खुद करना चाहूँगा और लोगों को सच्चाई दिखाना चाहता हूँ।
कि कमिश्नर ने आपके साथ कैसे बर्ताव जी
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है फिलहाल तो, वो मूवी में ही सस्पेंस है थोड़ा सा। बहुत बातें हैं जो रोकी हुई हैं, जो पब्लिक को नहीं पता अभी, वो मूवी के दौरान ही बताई जाएंगी, चाहे वो दस साल में आए मेरी मूवी, चाहे बीस साल में आए, लेकिन आएगी ज़रूर।
आएगी जरूर। तो जी अभी आप इतनी सारी बातें देख रहे हैं, मेरे पास जो क्वेश्चंस थे वो जिस सेंस से मैं सोच के आया था वो सेंस तो उनका बदल गया, क्योंकि सर मैं सीरियसली <laughs> जिस सेंस से मैं सोच के आया था वो सेंस ही मेरा तो चेंज हो गया। अभी मैंने घर से सोच के चला था भाई मैं आज बॉबी कटारिया जी का इंटरव्यू लूँगा और बड़े खतरनाक इंसान होंगे और बड़ा तेज़ तरार स्वभाव होगा, लेकिन यहाँ पर आया बच्चों के साथ आप खेल रहे थे, भाई थोड़ा सा पास से दिखा। अच्छा हाँ सच, ये बात सही याद दिलाई। आप बायोपिक किस डायरेक्टर को देना, देने की सोच रहे हैं, किसको चाहेंगे?
देखिए वो थोड़ा समय आएगा जब मैं बताऊंगा, क्योंकि अभी मैं नाम अनाउंस कर दूं और वहाँ से मुझे मना हो जाए तो वो चीज़ ठीक, क्योंकि वो भी बड़े लेवल के इंसान है, तो कब कहाँ से ये गलती मैं नहीं करना चाहता अभी।
ओके J Sir. सर ये हाथ ढाई किलो से तो ज़्यादा ही का हुआ सर।
अरे ना यार,
सर एक मिनट, मैं चाहूँगा कि दोनों ऐसे डोले शोले करके दिखाएं। क्या
अभी तो कम हो गया, अब तो सात आठ दिन से चौकियों के चक्कर काट रहा हूँ, जिम भी नहीं जा पा रहा यार अभी तो।
चौकियों में, जिम में आ जाते हैं सर पुलिस वाले आपके साथ?
हाँ परसों जिम में भी आ गए थे, घर होने के बावजूद भी जिम में पहुंच जाते, कहीं ना कहीं तो हरासमेंट ज़्यादा करेंगे ना कि इनके खिलाफ कुछ बोलूँ, लेकिन नहीं, क्यों बोलना, इनकी औकात बिना बोले ही बता देता हूँ मैं। <laughs>
तो भाई अब मेरे पास इससे अलग कुछ है नहीं, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि जो हम घर में बैठे हैं बॉबी कटारिया के बारे में जो सोचते हैं ना यार वो अलग है। आप थोड़ा सा दूसरे पहलू पर भी सोच के देखें, कोई किसी ने रोक नहीं रखा, लेकिन अगर हम सोचना ही नहीं चाहते तो वो बात अलग है। तो भाई इस वीडियो के बारे में जरा कमेंट बॉक्स में बता दिए भाई। धन्यवाद, जय हिंद, भारत माता की भाई।
जय राम जी की।